भारत मता की इनकलाफ बंदे आज इतनी भारी संख्या में आप सब लोग यहाँ पर पधारे पूरा हॉल खचाखच भरा हुआ है और बहुत सारे लोग बाहर भी खड़े हुएं आप सब लोगों का तहे दिल से बहुत बहुत शुक्रिया बहुत बहुत आभार मैं आप लोगों से पूछना चाहता हूँ कि 27 साल से तो भाज़ पाया यहाँ पे उसके पहले कॉंग्रिस थी कभी किसी भी पार्टी ने चुनाव के पहले चुनाव के बाद सरकार ने कभी आपसे ऐसे आपने सामने बातचीत करी आपकी समस्या है जानने के धमकाते हैं बस कभी आज तक बातचीत नहीं करी ये पहली बार हो रहा है पिछले छे महीने से मैं गुजराद आ रहा हूँ हमने आज हम टेक्स्टाईल के ओनर्स के साथ करमचारियों के साथ बात कर रहे हैं कई सारे पेरेंट्स आये में उनसे बात कर रहे हैं हमने अलग-अलग मुद्दों पे गुजरात के अलग-अलग हिस्सों में जाके जनता के साथ बातचीत करी, उनकी समस्याएं समझने की कोशिश करी, कि क्या समस्या है, तब ही तो समधान निकलेगा, आज जिस तरह से हम इस चुनावी कैम्पेन के अंदर आपसे बातचीत कर र रहे हैं, मेरा आप लोगों को वादा है कि जब सरकार बनेगी तो सरकार भी ऐसे ही चलेगी बातचीत के जरिये जैसे चुनाव चल रहा है, जैसे चुनाव के दोरान आपसे बातचीत कर रहे हैं, वैसे ही चुनाव के बाद सरकार बनने के बाद आपसे बातचीत करेंगे औ आपके समस्याओं का समधान निकालेंगे और जैसे वो लोग चुनाव के पहले भी आपसे बात नहीं करते वो चुनाव के बाद भी आपसे कभी बात नहीं करते तो मैं सीधे सीधे मुद्दों पे आता हूँ सबसे पहली चीज है जिस समाज में व्यापारी खुल के निडरता के साथ व्यापार नहीं कर सकता वो समाज की अर्थवेवस्था कभी भी आगे नहीं बढ़ सकती वो समाज गरीब ही रहेगा वो समाज अमीर नहीं बन सकता अमीर तो तभी बनेगा जब व्यापार आदमी खुल के करेगा बिना डर के करेगा आज आप लोगों यहाँ इतने सारे लोगों ने आने की हिम्मत करी आपकी हिम्मत की मैं दाद देता हूँ और पता नहीं पता नहीं है आप में से कितने लोगों के notice voters आ जाए हैं रेड़वेड हो जाए है है की नहीं है एसा डरका माहौल पैदा करक्खा इन्होंने, ऐसा डरका माहौल पैदा करक्खा है। मैं एक छोटा सा उधारन देता हूं, कल हमारा एक कारे करता। नीचे सड़क के ओपर रेडी पे कुछ खाने के लिए गया, उसको भूख लगी थी। तो रेडी पे खाते खाते उसने पूछा किसको वोट का कि वहिया बोले भाजब फिर बैठ गया वहाँ पे स्टूल पढ़ा था स्टूल पे बैठ के खाने लगा बाचीत होने लगी थोड़ी दर रेडी वाला कहता है कि सर हमारी पूरी गली जाडू को वोट दे रही है मैं भ मारोगे मिरकों रित बताओ एक आम आदमी गुजराट के अंदर ये नी बता सकता कि मैं इसको वोट दे रहां कि उसको वोट दे रहां क्या डरका महौल है गुजराट कि अंदर गलत तो hai whooshing रहा जी परिवर्तन तो सबसे पहले तो आप क्या डर खतम करूंगा मैं हमारी सरकार बनेगी निडरता से काम करना किसी से डरने की जुरूरती नहीं है किसे का कुछ छीन के खा रहे हैं क्या अपना काम कर रहे हैं 24 घंटे खून पर सीना बहा रहे हैं महनत कर रहे हैं अभी मनोज केजरिवाल जी ने का 18 साल से इन्होंने अपने माबाब को नहीं देखा था माबाब को छोड़के और यहां पे काम करने आया और उसके कितने लोग हैं जो अपना घर बार छोड़के 24 घंटे मेहनत करते हैं दो पैसे कमा जाएं और उसके बाद यह इतनी गुंडा-गर्दी करते हैं इस गुंडा-गर्दी से सबसे पहले मुक्ति दिलाएंगे आप खुल के काम करना सम्मान देंगे आपको मैं बहुत बड़े-बड़े व्यापारियों से मिला सब कहते हैं जी जिन्दिगी में पैसा तो बहुत कमा लिया जाएंगे जैसे यह सरकारें हैं सरकारें ऐसे करती हैं जैसे कोई हर व्यापारी चोर हो इस तरह से ट्रीट करती हैं टैक्स डिपार्टमेंट वाले भी यह भी वो भी ऐसे करते हैं जैसे कोई चोर हो एक वेपारी 24 गंटे मेहनत करके अपने घर के बच्चों के लीए पैसे कमाता है, उसमेंसे टैक्स देता है, दानपुन का काम करता है, धरम का काम करता है, समाज को पालता है, तो सबसे पहले आपको डर दूर करेंगे, दूसरा आपको पूरी तरह से सम्मान, तरह तरह से सम्मान दिया जाएगा सरकार की तरफ से, कि हमें गर्व है, देश को गर्व है आपके उपर, रेड राज बंद करेंगे, दिली में बंद कर दिया रेड राज, कोई इस्पेक्टर रेड़ मारने नहीं जाता, किसी डिपार्टमेंट का कोई इंस्पेक्टर किसी को नहीं बेचते हैं। मेरा अपना ये मानना ये जितने रेड़ मारने जाते हैं। ये कोई व्यापारी से टैक्स लेने नहीं जाते हैं। ये अपने लिए अपना घर भरने के लिए जाते हैं वसूली के लिए जाते हैं आपको जानके ताजुब होगा जी 2015 में दिल्ली में हमारी सरकार बनी उस टाइम दिल्ली का 30,000 करोड का रेविन्यू था पिर हमने सारी रेड बंद कर दी मेरे को कई अफसरों ने का जी रेड मत बंद करो ये व्यापारी चोर हैं ये टैक्स नहीं देंगे मैंने का भरोसा रखो व्यापारी खुद मर्जी से टैक्स देना चाहता है वो चाहता है सरकार तंग ना करे आज बाई साब 75,000 करोड का ऐसे की धोखा दड़ी माल ले जाते हैं और पैसा नहीं आता पूरा का पूरा पैसा लुट जाता है पैसा फस जाता है बहुत सारे ऐसे किसे मैंने सुने हैं कि ऐसे कई पार्टी आई चार पांच महीने तो अपनी गुडविल बना लेती हैं मार्केट में पहले दो करोड का काम किया फिर चार का किया और फिर एकदम से 20 करोड का काम करके और सारा समान लेकर गायब हो जाती है मार्केट से होता है कि नहीं होता ऐसे और कई कि लोग इस तरह से डूब चुके उनका सारा पैसा फ़स चुका इसके लिए special कानून लेके आएंगे आपको protection देंगे इसके खिलाब के अभी एक दो सुझाव तो आए कि उसमें क्या होना चाहिए आपकी F.I.R. भी होगी आपको परिशान भी नहीं करेंगे और केवल कोरी F.I.R. से आपको अंतपंत में आदमें को F.I.R. थोड़ी चाहिए अंतपंत में तो अपना पैसा चाहिए आपस दिलाएंगे आपको आपका और ये पेमेंट की प्राब्लम केवल सूरत की या गुजरात की नहीं है पूरे देश की है जितने व्यापारी हैं मैं तो व्यापारी समाज से आता हूँ जितने व्यापारी हैं सब इस पेमेंट की प्राब्लम से जूज रहे हैं मैं समझत के लोगों के साथ मिलके सूरत के लोगों के साथ मिलके एक नया ऐसा कानून लेके आएंगे जो शायद पूरे देश को एक दिशा दिखाएगा पूरे देश के लिए इस समस्या का समाधान निकल सकता है आज व्यापारी के सामने सबसे बड़ी पेमेंट सबसे बड़ी समस्या पेमेंट की धोखा दड़ी की है, इसके लिए सक्स कानून बनाएंगे और आपकी पेमेंट आपको दिलाएंगे, पांचमी चीज, सूरत को गुजरात का नहीं पूरे देश का गार्मेंट हब बनाएंगे, एक नया इंटिग्रेटेड टेक्स्टाइल पार्क बनाया जाएगा जो पूरी तरह से एक्सपोर्ट औरियंटेड होगा, उसमें आपको तरह तरह की सुविधाएं दी जाएंगी, सुविधाएं सरकारी तोर पे इंदसेंस की मालो टैक्स ब्रेक्स हैं, टैक्स इंसेंटिव्स हैं, वो भी दिये जाएंगे, और सारी फैसिलिटीज भी बनाके देंगे, अभी मेरे को पता चला, मल्टी स्टोरीड बिल्डिंग्स में आप काम करते हैं, वह ना पानी है, ना सीवर है, बुरी बुरा हाल है आप लोगों का, इसको सारे को मॉडनाइज करेंगे, पूरी सारी समस्याओं का समाधान निकालेंगे, आपको पानी भी देंगे सीवर भी देंगे, बत्ती भी देंगे, सस्ती बत्ती भी देंगे, सारी सुविधाई दी जाएंगी ताकि हजारों बच्चों को रोजगार मिल सके, खूब प्रोडक्शन हो सके, और देश को डॉलर के रूप में एक्सपोर्ट इंकम भी हो सके, छड़ा, MSME का बेनेफिट आप लोगों को नहीं मिलता, आप अगर लोन लेने जाते हो तो कोलेटरल मांगा जाता है, तो एक तो सब को MSME का बेनेफिट भी दिलाएंगे, और अभी जो पच्चेस लाख रुपए की लोन की लिमिट है, उसको एक करोड रुपए लोन की लिमिट किया जाएगा, साथमां GST, GST से बहुत सारी परिशानी है, GST के रेट से परिशानी है, उसको हम केंदर सरकार के साथ उठाएंगे, और GST को लागू करने में बहुत जादा दिक्कते हैं, उसको सिंगल विंडो बनाके वो हमारे हाथ में है, GST के rate तो केंदर सरकार के हाथ में है लेकिन GST का administration जो है यहाँ पे local level पे वो हमारे हाथ में है उसको simplify करेंगे ताकि आप लोगों को GST को लागू करने में किसी भी तरह के कोई दिक्कत है परिशानी है ब्रश्टा चार है उसको खतम किया जा सके आठमी basic infrastructure दिया जाएगा जो भी मैंने कहा आप लोगों का बिजली, पानी, सीवर ये सारा इसका इंतजाम किया जाएगा नौवा बिजली के rate बहुत ज़्यादा है इसको बिजली के rate आप लोगों के लिए सस्ते किये जाएंगे और दस्वा दिल्ली में हमने नया experiment किया doorstep delivery of services जितनी भी सरकार की service आपको ये जानके ताजिव होगा दिल्ली में हमने कई सारे सरकारी महकमों में ताला लगा दिया है कि अब यहां आने की जूरूरत नहीं है हमने एक number दे दिया 1076 यह दिल्ली से काम करता है यहां से काम नहीं करेगा आपको दिल्ली सरकार से कोई भी काम हो आपको कोई लाइसेंस लेना है, आपको किसी भी तरह का काम है, आप 1076 पे फोन करो, वहां से अवाज आती है जी आपको क्या काम है, आप अपना काम बता दो, फिर वो कहता है जी आपको आपका ये काम करने के लिए मैं आपके घर कितने बज़े आऊँ, आपको सरकारी डिपार्टमेंट में जाने की जरूरत नहीं है, सरकार आपके घर आके आपका काम करके जाएगी, आप अगर कहते हो जी मैं तो लेट आता हूं दफ्तर से रात को 10 बजे आना, रात को 10 बजे दिल्ली सरकार किसे एक अफसर आपके घर आके आपका काम करके जाता किसी दलाल के चक्कर काटने की जुरूरत नहीं, किसी को रिश्वत देने की जुरूरत नहीं, कि दफ्तर से छुप्टी लेने की जुरूरत नहीं, सब कुछ ऑनलाइन है, और जो ऑनलाइन ना कर से के उसके डोर स्टेप डिलिवरी और सर्विसेज है, इसको गुजरात में भी तो देश तरक्की करेगा और आप अपना धंदा छोड़के सरकारी दफ्तरों के चक्कर काटोगे तो देश भी कैसे तरक्की करेगा यह सरकारी दफ्तरों को भूल जाना एक बार हमारी सरकार बनेगी आप चिंता मत करना सरकारी दफ्तरों को हम संबालेंगे आप अपना धंद साब, सारे स्कूल खराब नहीं है प्राइवेट लेकिन अधिकांश स्कूलों ने गुंडा-गर्दी मचा रखिया, बहुत जादा गुंडा-गर्दी मचा रखिया, कानून के मताबिक कोई भी स्कूल, जितने स्कूल होते हैं न ये, ये कानून के मताबिक चैरिटेबल ट्रस होते हैं यह उससे कमाई नहीं कर सकते कोई भी स्कूल आपकी फीज से कमाई नहीं कर सकता प्रॉफिट नहीं कमा सकता हमने दिल्ली में हमारी सरकार बनी हमने दिल्ली के सारे स्कूलों का ओर्डिट करवाया financial audit और आपके जानके ताज्यों बोगद नाम लेना तो लेकिन अपने मन में सोच लेना देश के जितने बड़े से बड़े नामी गिरामी स्कूल हैं, किसी के पास 40 करोड की FD, किसी के पास 60 करोड की FD, पैसे कमा करो, FD करा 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 के बैठे हैं, उससे इंटरेस्ट में इंटरेस्ट कमा जा रहे हैं, और आपके बच्चों की फीस तुडवाई और बच्चों की कई कई सालों की फीस वापस करवाई यह कोई चमतकार से कम नहीं था आज तक इतने बड़े-बड़े स्कूल आप मन में जो भी स्कूल सोच सकते हो सोच लो उन स्कूलों ने अपने बच्चों की पेरेंट्स के एकाउंट में पैसे वापस करें ऐसा हुआ इस देश के अंदर ने तो कौन स्कूल वापस करता है पैसे कभी लाइबरेरी फीस कभी डवलप्मेंट फीस कभी पिकनिक फीस कभी डिमका फलाना डिमका फीस फीस पे फीस लेते रहते हैं यह लोग तो एक यह करा और उसके बाद हमने यह कर दिया वह कोई भी अगर बढ़ानी है तो आप सरकार से परमिशन होगे साथ साल से दिल्ली में किसी स्कूल को फीस नहीं बढ़ाने दिया हमने आज सब गौतम साहब ने कहा कि उनकी बच्ची को स्कूल से निकाल दिया गया तो दो चीज है सुराना साहब एक तो सारे गुजरात के लोगों को क इतने लोग हैं जनके बच्चों को इन्होंने गुंडागर्दी करके स्कूल से बाहर का रखा है सरकार बनने के 24 गंटे के अंदर सारे बच्चे स्कूल के अंदर होंगे एक आपका नाम याद नहीं है पीछे सरदार जी बेढ़े हैं करन भाटिया साब ने बहुत अच्छी बात उठाई ये इस देश के युवा का दर्द है इस देश आप तो किसमत वाले हैं आपके पिताजी के पास पैसे थे आप 30-40 लाख रुपे देके कैनड़ा से पढ़ा रहे हैं उनके पिताजी के पास पैसे भी नहीं है वो तो कैनड़ भी नहीं जा सकते लेकिन उनके भी सपनों को पर लगाने का काम सरकार का है उनके भी सपने पूरे करने का काम हमारा है दिल्ली के अंदर हमने एजुकेशन सिस्टम बहुत शानदार किया ऐसा नहीं कि सब कुछ एचीव कर लिया भी बहुत कुछ एचीव करना बाकी है लेकिन हमें ऐसी शिक्षा विवस्था इस देश के अंदर तयार करनी है कि हमारे बच्चों को कैनेडा, अमरीका और वो अभी जो देश है जहां वार चल रहा है युक्रेन, युक्रेन में बताओ, मेडिकल करने के लिए, मेडिकल की पढ़ाई करने के लिए, युक्रेन जा रहे है हमारे बच्चे हमारा देश कितना बड़ा देश है, कितना तरक्की कर चुका और हमारे पास मेडिकल कॉलेजिस नहीं है तो हम ऐसी शिक्षा वेवस्था लेके आएंगे इस देश के अंदर, और दिल्ली के अंदर करके दिखा दिया दिल्ली के अंदर सब के लिए education free कर दी हमने, हमने सब, अमीरों या गरीबों, सबकी education free है और शांदार education कर दी, शांदार school बना दिये, सरकारी school शांदार बना दिये, बच्चे अप्राइवेट स्कूलों से अपने नाम कटा कटा के सरकारी school में बरती हो रहे हैं तो education system अच्छा करना है, colleges अच्छे बनाने हैं, अच्छे अच्छे शांदार colleges बनाने हैं और ऐसी विवस्था करनी है कि हमारे बच्चे कैनेडा जाने के बज़ाए चैनेडा के बच्चे अब इंडिया आने लगें पढ़ने के लिए अपने बच्चों के लिए रोज्गार का इंतिजाम करना है, हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है दिल्ली के अंदर हम 11 क्लास से बच्चों को बिजनस करना सिखाते हैं हमने बच्चों के अंदर कूट-कूट के भर दिया आथवी, 9वी, 10वी, 11वी, 12वी में कि मैं बड़ा हो के नौकरी मांगने वाला ने बनूगा नौकरी देने वाला बनूगा तो वो बच्चे, उनको हम सारी चीजे सारी बढ़ाई कराते हैं, उनको नएने आइडियाज देते हैं, कि कैसे मेरे को बिजनस करना है, नौवी, दस्वी क्लास से उसको ये सोचने के लिए मजबूर करते हैं, कि मैं बढ़ाओ के क्या बिजनस करूँगा, और अगर सारे को हम चुनते हैं, आज मैं गुपाल इटालियाजी से बात कर रहा था, वो बता रहे थे भई, पहले मंत्री तो पड़े लिख्यों हो, तभी तो, अब अगर हम ऐसे मंत्रियों को चुनेंगे, ऐसे मिले को चुनेंगे, जो खुदन पड़े, तो वो क्या आपके लिए स्कू दूँगा, तो उसने का, क्यों, इतना क्यों वो हो रहे हो, तो उसने का, जी यह जो अपना है, मिले है, लोकल, इसके पास एक बरी में काम कराने गया, दो घंटे बिठाया उसने, मैंने पूछा, क्यों बिठाया, कहता है, यह तु ले के आए, यह इंग्लिश में है, मेरा इंग्लिश पढ़ने वाला जब आएगा तो, तो यार, हम यह नी कहरें, इंग्लिश कोई बहुत अच्छी बाशा आया, लेकिन ऐसे लोगों को तो ले, मंत्री को तो अंग्रेजी तो पढ़नी आनी चाहिए, हिंदी तो पढ़नी चलो, अंग्रेजी नी, गुजराती तो पढ़ ले कम से कम, ऐसा था हो, कम से कम अपना मंत्री, पढ़े लिखों को वोट दो, इमानदार लोगों को वोट दो, अभी तक 27 साल में आप लोगों के पस कोई मा, वो नी था, मौका नी था, पहली बार उपर वाले की कोई कृपा हो रही है कि ऐसा जबरदस्त महौल बन सारे लोग मिलके इस बार बदलाव करो, नई सरकार लेके आओ, मिलके तरख्य करेंगे, बहुत-बहुत शुक्रियाद